वेल दोस्तों, इंडरेनल सिजन 12 के आने वाले एपिसोड में वो होने वाला है, पवंदीप राजन वो करने वाले हैं अरुनिता कांचिलाल के साथ, जो कि इससे पहले आप सभी दर्श को ने नहीं देखा। अरुनिता कांचिलाल एक ऐसा परफॉर्मेंस देने वाली हैं जिससे पवंदीप राजन अपने आपको रोक नहीं पाएंगे और अपने सीट को छोड़ कर स्टेज पर पहुँच कर वो पैर छुतेवे नजर आएंगे अरुनिता कांचिलाल के। अरुनिता कांचिलाल किस गाने के परफॉर्मेंस से पूरी तरह से मचाने वाली है धमाल। आईए अब सभी दर्श्कों को बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में क्या है ये मामला जिससे पवंदी प्राजन ने क्यों छुए अरुनिता कांचिलाल के पैर ये सारी की सारी पूरी तरह से clear कर देंगे आज हम आपको लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी YouTube चानल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सबसे बहले YouTube चानल को आप सब्सक्राइब कर लें और Indian Idol सीजन 12 के आने वाले एपिसोड में Bollywood इंडस्टी के फिल्मेकर करन जोहर सभी परफॉर्मेंस से पूरी तरह से इंप्रेस होकर कुछ परफॉर्मेंस से कुछ परफॉर्मेंस पे तो वो सीटिया मारने लगेंगे तालिया बचाने लगेंगे और उन्हें अपने धर्मा प्रोडक्शन हाउस में एंट्री जलवाएंगे और उन्हें में अरुदीब भी शामिल है अरुनिता कांजिलाल काफी शांदार परफॉर्मेंस देने वाली हैं एक गाना होगा कभी खुशी कभी गम फिल्म का टाइटल ट्रैक जिसमें लता मंगेशकर की आवास थी लता मं इस गाने को भी शांदार परफॉर्मेंस देने वाली हैं रुदा कांजिलाल और इतना एमोशनल कर देंगी सभी को और इतना प्यारा गाएंगी कि पवंधी प्राजन जो हैं उनके एक्स्प्रेशन को देखकर तो ऐसा लगेगा कि वो पूरी तरह से बेसुध हो गये हैं र सुरो की रानी नहीं सुरो की महरानी हैं आप जिस तरह से जिस एक्स्प्रेशन के साथ जिस मतलब इस गाने में जो जो चीजे चाहिए थी वो सब चीजे आपने कुट-कुट के भरी इस गाने के जरिए अपने एक्स्प्रेशन भी भरा आपने अच्छी तरह से फील भी ले प्यार है लेकिन पवंदी प्राजन ये करते हुए नजर आएंगे क्योंकि पवंदी प्राजन सची महबत एक तरफ जहां करते हैं तो वहीं ये सब चीजे जो है एक तरफ है पवंदी प्राजन के तो वहीं दूसरी तरफ है अच्छा टालेंट और साथी साथ एक अच्छा प कर्क ट्वी नूस्की रिपोर